और आइए आपको बड़ी खबरें विस्तार से दिखाते हैं। सबसे पहले बताते हैं bahraich में जो इस समय भेड़ियों का आतंक है उस पर क्या अपडेट है। देखिए, bahraich में आतंक का पर्याय बन चुके हैं भेड़िए। इनको पकड़ने के लिए हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं। आदमखोर भेड़ियों को पकड़ने में वन विभाग की टीम लगी हुई है। आज आपको बताएं, वन मंत्री अरुण सक्सेना के भी पहुंचने की जानकारी मिल रही है। वन मंत्री के साथ ही प्रभारी मंत्री संजय निषाद भी bahraich पहुंचेंगे। दोनों मंत्री ऑपरेशन भेड़िए की समीक्षा करेंगे करने जा रहे हैं। समीक्षा बैठक में वन अधिकारियों के साथ ही डी एम एस भी मौजूद रहेंगे। आदमखोर भेड़िए को पकड़ने के लिए अब तक किए गए कामों की समीक्षा की जानी है। तो ये आज की अपडेट आपको दे रहे हैं। देखिए, आज समीक्षा की जानी है, जो अब तक ऑपरेशन चलाया गया है उसमें क्या निकल कर आया है, कितने भेड़िए पकड़े गए हैं, कैसे पकड़े गए हैं और जो नहीं पकड़े गए हैं वो क्यों नहीं पकड़े गए हैं, अब आगे किस रणनीति के तहत पकड़े जाएंगे। तो ये तमाम सवाल जिनके ऊपर चर्चा की जानी है। समीक्षा बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है आज की, क्योंकि आप देख रहे हैं लगातार ऑपरेशन भेड़िया पकड़ने का जो चल रहा है उसमें हर दिन असफलता मिल रही है। कल हालांकि एक भेड़िया मार गिराया गया था, लेकिन अब भी सफलता पूरी तरह से नहीं मिल रही है। कई भेड़ियों को कॉर्डन ऑफ किया गया है, उनको जल्दी पकड़ने के लिए अब आगे की रणनीति चलाई जाएगी। ये तीन तस्वीरें आपके सामने हैं। पहली तस्वीर आप देखेंगे पुलिस की पेट्रोलिंग की तस्वीरें हैं, जहां भेड़ियों की तलाश पुलिस की तरफ से चप्पे चप्पे पर की जा रही है। गांव-गांव में किस तरह से सन्नाटा पसरा हुआ है वो आप देख सकते हैं। हमले से कैसे बचें, इसके लिए क्या सावधानी बरतनी है, इस पर भी लोगों को पुलिस समझा रही है। राजीव हमारे सहयोगी और जानकारी देने वाले हैं इस खबर पर। राजीव, आज की अपडेट आप दीजिए। आज देखिए समीक्षा होने जा रही है जिसमें अब तक जो भेड़िए पकड़े गए हैं और जो भेड़िए नहीं पकड़े गए हैं उन पर मंत्री अरुण सक्सेना आज यहां पहुंच रहे हैं। साथ ही वन मंत्री के साथ यहां पर प्रभारी मंत्री संजय निषाद भी पहुंच रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए जिस तरह से बीते कई दिनों से bahraich में आदमखोर भेड़ियों ने आतंक मचा रखा था, आज जो सबसे बड़ी खबर है कि बीते तीस घंटे में आदमखोर भेड़ियों ने एक भी आ, हमला नहीं किया है, जिसके बाद ग्रामीणों के साथ वन विभाग और स्थानीय प्रशासन ने भी राहत की सांस ली है। जो वन विभाग की नई रणनीति है उसका कहीं ना कहीं असर दिख रहा है, क्योंकि बीते तीन दिनों से आपने देखा कि हर रात में भेड़ियों ने कहीं ना कहीं किसी न किसी गांव में अटैक किया। इस दौरान करीब पांच लोग घायल हुए और एक बच्चे की मौत हुई। जो नई रणनीति अपनाई गई थी उसके तहत जो ये भेड़िया है इसको कूलिंग पीरियड दिया गया था। जो ऑपरेशंस कर किए जा रहे थे, जो ड्रोन से निगरानी की जा रही थी, उसको रोका गया था कि ताकि उसे ये लगे कि उसको ट्रैक लगातार नहीं किया जा रहा है। और उसका असर ये रहा कि कल दिन में भी न तो कहीं भेड़िया देखे जाने की कोई सूचना ग्रामीण क्षेत्र से आई और न ही रात में, आज जो बीती रात है कोई अटैक देखने को मिला है, क्योंकि लगातार अब
लेकिन राजीव, जानवर जानवर है, वो अपनी प्रवृत्ति से मजबूर है, आज नहीं तो कल वो जरूर अटैक करेगा इंसानों पर। क्या ऐसी भी जानकारी मिल रही है कि इस एरिए से, bahraich से या लगते हुए सीतापुर क्षेत्र से भेड़िए जो है वो भाग चुके हैं? इस पर भी कोई जानकारी है क्या?
नहीं, देखिए ये अभी भागने की तो खबर नहीं है और न ही वो भागे हैं। bahraich में अभी भी उनकी मौजूदगी है, महसी क्षेत्र में अभी भी आदमखोर भेड़िए मौजूद हैं, जिसके चलते जो वन विभाग की टीम है, जो बड़े अधिकारी हैं, वो इस पूरे ऑपरेशन को मॉनिटर कर रहे हैं। कुछ घंटे बाद एक ऑपरेशन लॉन्च किया जाएगा, जिसके बाद एक नहीं बल्कि चारों तरफ से इन भेड़ियों को घेर कर इन्हें पकड़ने का प्रयास किया जाएगा।
ठीक है
क्योंकि लगातार हमले चल रहे थे, इसलिए वन मंत्री अरुण सक्सेना आज खुद bahraich पहुंच रहे हैं। उनके साथ प्रभारी मंत्री संजय निषाद भी यहां पर पहुंचेंगे।
ठीक है। अब देखिए, आला अधिकारी यहाँ जब पहुंचेंगे तो यहाँ जो वनकर्मी मौजूद हैं वो इस ऑपरेशन को और भी तीव्रता से आगे बढ़ाएंगे, ये जाहिर है। बहुत शुक्रिया आपका राजीव, नजर बनाए रखिएगा इस खबर पर। तो देखिए, भेड़िए के अटैक से ग्रामीण दहशत में है और अब पुलिस ने जहां एक और दिन में पेट्रोलिंग शुरू की है तो वहीं देर रात गांव में चौपाल भी लगाई गई है। देखिए, ऐसे में आप जो तस्वीरें देख रहे हैं, देर रात की तस्वीरें देख रहे हैं, चौपाल के दौरान की गांव के लोगों को आगाह किया जा रहा है और समझाया जा रहा है। न्यूज़ अठारह की टीम भी इस चौपाल में मौजूद रही। रात के लगभग एक बजे ग्रामीणों को पुलिस ने अलर्ट रहने की हिदायत दी है।
देर रात का वक्त है और इस वक्त न्यूज़ अठारह टीम एक बार फिर से एक गांव के मोड़ पर खड़ी है। मेरे ठीक पीछे आप देख सकते हैं कि ये पुलिस खड़ी है। ये पुलिस किसी के झगड़े को निपटाने के लिए नहीं खड़ी है, बल्कि भेड़िए की जो दहशत से लोग अफवाहें फैला रहे हैं या अफवाहों का बाजार गर्म है या लोग सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करें, उन भ्रमों को दूर करने के लिए कि यहाँ पुलिस ने चौपाल लगाई है। और आप देख सकते हैं कि जहां तक कैमरे की नजर जा रही है, ये सैकड़ों लोग बैठे हैं। ये सब लोग यहाँ बैठे हैं क्योंकि पुलिस इन्हें समझाने का एक बार फिर से प्रयास कर रही है। इनके साथ यहाँ के भी लोकल ग्राम प्रधान मौजूद हैं और इसमें युवा हैं, कुछ पुरुष हैं और कहा गया है कि हर दो घर पर एक व्यक्ति यहाँ रहे और ताकि और दूसरे को जागता रहे, तीन से चार घंटे तक जागे ताकि वो बाकियों को अलर्ट कर सके। और ऐसे में इनको बताने का भी प्रयास किया जा रहा है क्योंकि बिना लाइट, बिना रोशनी, बिना डंडे के कोई बाहर न निकले और हर दूसरे तीसरे घर में एक व्यक्ति अलर्ट रहे ताकि अन्य दो घरों को भी अलर्ट कर सके। विजिलेंस गोपी गिरी के साथ अमित गंजू, न्यूज़ अठारह, bahraich.